दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है डॉक्टर kamalakarpandey और आपका इस चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। मैं आज आपसे बात करूंगा law of attraction के कुछ टॉपिक्स के बारे में कि law of attraction काम कैसे करता है और law of attraction को अगर हम अपने जीवन में अप्लाई करना चाहते हैं तो हमको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। बहुत छोटी सी वीडियो है दोस्तों, लेकिन बहुत ही काम की होने वाली है, इसको अंत तक ज़रूर देखिएगा। law of attraction की अगर हम बात करें तो ये सिंपल सा फंडा इसका होता है कि आपके अंदर जो चीज़ चल रही होती है वही आपके बाहर दिखती है। ठीक है, क्योंकि हम उन्हीं चीज़ों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं जो हमारे अंदर है। हम एक चुंबक हैं और चुंबक का काम होता है सेम चीज़ को अट्रैक्ट करना। जैसे चुंबक है तो वो लोहे को अट्रैक्ट करता है, किसी ऐसी चीज़ को नहीं अट्रैक्ट करता है जो उससे संबंधित नहीं है। ठीक है, वो किसी कांच को अट्रैक्ट नहीं कर पाएगा। तो हमारे अंदर जो चल रही है, चूँकि हम वाइब्रेशन हैं, ठीक है ना, तो जो वाइब्रेशन हमारे पास में होती है हम उसी को कैच करते हैं। आप ऐसे समझ लीजिए कि हम लोग एक इस तरह के रिसीवर हैं, या इसको कह सकते हैं जैसे कि आप देखिए कि टीवी होता है, टीवी टावर होता है, या घर में हमने कोई एंटीना लगा रखा होता है, तो टीवी से जो टावर से वहाँ से वाइब्रेशन भेजी जाती है और जो वाइब्रेशन हमारे यहाँ एंटीना कैच करता है वो सारे के सारे वाइब्रेशन तो कैच करता है, लेकिन हमारे जो ट्यूनिंग होती है, जब हम टीवी को ट्यून करते हैं तो जब सेम फ्रीक्वेंसी मैच होती है तो वो पिक्चर्स, वो आवाज़, सब कुछ हमारे स्क्रीन पे दिखाई देना शुरू हो जाता है। तो वही चीज़ होती है law of attraction में कि जब हम हाई वाइब्रेशन में होते हैं, यानी अगर हम लोग किसी चीज़ को अट्रैक्ट करना है तो जिस भी वाइब्रेशन में हम हैं, अगर लो वाइब्रेशन में हैं तो हम किस चीज़ को अट्रैक्ट करेंगे, क्योंकि हमारे आसपास में तो सब कुछ है। हम एक ऐसे वॉर्टेक्स में रहते हैं, एक ऐसे भंवर में रहते हैं, एक ऐसे घेरे के अंदर में रहते हैं जिसमें सब कुछ है। आपने जो आपके दिमाग में आई बात, जो कोई आपने सोचा, वो सब कुछ इसके अंदर पड़ा हुआ है। लेकिन वो आएगा कैसे, हमारे जीवन में अप्लाई कौन सी चीज़ें दिखेंगी, वही जो हमारा लेवल चल रहा होगा वाइब्रेशन का। वाइब्रेशन क्या पता चलती है हमारे इमोशन से कि हमारा इमोशन का लेवल कौन सा है। अगर हमारा इमोशन का लेवल पॉजिटिव है तो आप पॉजिटिव चीज़ों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेंगे, अगर इमोशन का लेवल निगेटिव है तो निगेटिव चीज़ों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेंगे। तो आप देख लीजिए कि आपके पास में जितनी भी घटनाएं हो रही है, जितनी भी चीज़ें आप देख पा रहे हैं, वो सब कुछ वही है जो आपके अंदर है, वही बाहर है। आपके अंदर जो चीज़ चल रही है आपके बाहर वही चीज़ें दिख रही हैं। तो अगर आज के बाद कभी भी आपको ये फील हो कि आपके पास में जीवन में इतनी सारी चीज़ें क्यों हैं, चाहे वो अच्छी हैं या बुरी, तो आप मान लीजिएगा कि ये कहीं ना कहीं वो आपकी ही थॉट प्रोसेस की वजह से है, आपकी ही सोच की वजह से है, आपने ही उसको अपने जीवन में अट्रैक्ट किया हुआ है। ठीक है, तो ये होता ही है। तो अपनी चीज़ों को अगर चेंज करना है तो उन चीज़ों को हम चेंज करें जिसकी वजह से वो अट्रैक्ट हुई हैं। तो सबसे बड़ा होता है हमारा थॉट, जिसकी हम बात करते हैं कि कोई भी चीज़ शुरुआत होती है एक थॉट से।
तो थॉट को कैसे चेंज करेंगे? हमको अपने थॉट पे फोकस करना चाहिए, दिन भर देखते रहना चाहिए कि हमारे अंदर क्या-क्या थॉट आ रही है। आप सिर्फ दिन में आज एक काम करिए कि अपने सिर्फ थॉट को चेक करिए कि आपके थॉट कौन-कौन से आ रहे हैं। आपको पता ही कि प्रतिदिन दिन में साठ हज़ार से ज़्यादा विचार हमारे मन में आते हैं, थॉट्स आते हैं। तो वो जो विचार आ रहे हैं वो कौन से विचार हैं, पॉजिटिव है, नेगेटिव है, सकारात्मक है या नकारात्मक है। किसी की हम बुराई के बारे में सोच रहे हैं या किसी के बारे में अच्छे की बात सोच रहे हैं, किसी की तारीफ़ के बारे में सोच रहे हैं, हम आगे बढ़ने के बारे में सोच रहे हैं या पुरानी बातों को सोच रहे हैं। तो अपने थॉट्स पे आप फोकस करिए, ठीक है। आप देखेंगे कि आपके जो थॉट्स हैं जब आप फोकस करना शुरू कर देंगे तो धीरे-धीरे ये चेंज होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। आप अपने थॉट पे फोकस करेंगे तो आपने थॉट जब फोकस कर रहे हैं तो आप एक काम करिएगा कि थॉट को फोकस करते वक्त में जब भी नेगेटिव थॉट आपके दिमाग में आए तो उसको तुरंत कैंसिल कैंसिल बोल करके उसको समाप्त कर दीजिएगा। हम लोग जब भी बुरे थॉट्स आते हैं, नेगेटिव थॉट्स आते हैं तो उसको कैंसिल कैंसिल बोल करके समाप्त कर देते हैं और उसकी जगह पे उससे रिलेटेड कुछ पॉजिटिव थॉट्स को अपने अफर्म कर दीजिए, पॉजिटिव थॉट्स बोल दीजिए, पॉजिटिव थॉट्स सोच लीजिए उसके बारे में, जिस भी चीज़ को लेकर के नेगेटिव थॉट आपके मन में आया हुआ है। तो आप देखेंगे कि ऐसे करते करते आप नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ बढ़ते चले जाएंगे और एक दिन ऐसा आएगा जब आपके जितने भी विचार होंगे सारे के सारे पॉजिटिव आने शुरू हो जाएंगे। तो ये एक प्रक्रिया है जिसको आपको लगातार करते रहना चाहिए, इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ कि आज की जानकारी आपके काम आएगी। अगर काम आएगी तो आप कमेंट लाइक करिएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा और बताइएगा कि आपको ये कैसा वीडियो लगा। उम्मीद करता हूँ कि और अच्छी जानकारी आपके सामने मैं लेकर के आऊँगा और आप ये सारी चीज़ें पसंद कर रहे हैं तो कमेंट करके बताइएगा मुझे, और किस टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हैं उसको ज़रूर बताइएगा। फिर मिलता हूँ एक और जानकारी से भरे वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।